अगली खबर आ रही है मध्य प्रदेश के रीवा जिले से, जहां युवाओं को खेल के प्रति बढ़ावा देने के लिए रीवा जिले हनुमना तहसील अंतर्गत हाटा में एक सहयोग दौड़ प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, जिसमें सैकड़ों की संख्या में युवाओं ने भाग लिया। बताया गया कि जनपद सदस्य प्रशांत शुक्ला के आयोजकत्व में कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया। दौड़ प्रतियोगिता तिलिया से लेकर हाटा तक रखी गई थी, जिसमें मुख्य अतिथि मऊगंज पूर्व विधायक सुखेंद्र सिंह बन्ना द्वारा प्रथम विजेता को 7500 रुपए व प्रमाण पत्र देकर सम्मानित किया गया। वहीं अन्य खिलाड़ियों को भी रखी गई उचित इनाम की राशि और प्रमाण पत्र दिया गया। पूर्व विधायक ने कहा कि युवाओं को खेल के प्रति बढ़ावा देने के लिए ऐसे कार्यक्रम आगे भी आयोजित करने की बात कही है। तिलिया से लेकर हाटा तक लगभग 3 किलोमीटर की इस दौड़ प्रतियोगिता में मध्य प्रदेश सहित अन्य प्रदेश से भी कई युवा भाग लिए थे, जो कि दौड़ में आगे आकर रखी गई इनाम राशि को 3 युवाओं के द्वारा हासिल की गई। आपको बता दें कि जनपद सदस्य बिट्टू शुक्ला एवं मानस तिवारी के द्वारा पूरे कार्यक्रम का आयोजन बड़े ही धूमधाम से किया गया था, जिससे कि युवा खेल के प्रति आगे आ सकें।
का सामाजिक कार्यक्रम एक दौड़ प्रतियोगिता थी, जिसमें क्षेत्र के सभी नौजवानों को अवसर दिया गया। इसके हमारे आयोजक नए जनपद सदस्य छोटे भाई प्रशांत शुक्ला जी और उनके बड़े भाई राजा भैया शुक्ला जी के अथक प्रयासों से, उनके सभी साथी सहयोगियों के सहयोग से यह एक कार्यक्रम का आयोजन रखा गया, जिसमें लगभग 70-80 सहभागियों ने क्षेत्र के भी और बाहर के भी लोगों ने इसमें भाग लिया और जो 3-4 प्रतिभागी 5 थे वो सफलता पाए, बाकी थोड़ा पीछे रह गए। आने वाले समय में उनको भी सफलता मिलेगी। मैं उनको सभी को शुभकामनाएं देना चाहता हूं, खासकर विजेता को जितने हुए विजेता, उप विजेता, थर्ड विजेता, सभी को भी शुभकामना देना चाहता हूं। उनका भविष्य उज्जवल हो और आगे भी चल कर के राष्ट्रीय स्तर और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विजयी हों। और साथ ही जो आयोजन समिति के हमारे सदस्य से हैं प्रशांत शुक्ला, राजा भैया शुक्ला, उनकी सभी टीम, उनको बधाई देते हुए कहना चाहता हूं कि इस तरीके का आयोजन क्षेत्र में आयोजित करने से युवाओं का मान बढ़ा है, संबल बढ़ा है उनका, और आने वाले भी समय में इसी तरीके का आयोजन होते रहें जिससे क्षेत्र के युवाओं को अवसर मिले। यही और हमारे वरिष्ठ जन भी मंच पर विराजमान हैं, उनका भी मार्गदर्शन, उनका आशीर्वाद, भगवान भोलेनाथ की कृपा सब पर बनी रहे और क्षेत्र के जितने भी लोग इसमें शरीक हुए सभी ने अपना सहयोग दर्शक दीर्घा में बैठ करके दिया। सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जानते हैं कि ये सिलेक्शन और इलेक्शन होता है अलग तरीके से और सिलेक्शन किस तरीके से होता है। तो सिलेक्शन में जो सोर्स, सिफारिश और योग्य लोग भी होते हैं उनको भी रख लिया जाता है। तो जिनका कोई नहीं होता वो लोग छट जाते हैं। तो जब छट जाते हैं उसी तरीके से अपने मऊगंज का रियाज छटा, उसको ये लगा कि उनसे हम बात करेंगे तो शायद मेरी बात को सुनी जाए। जब हमने वहाँ पीटीआई को से बात करी तो उनने बताया कि हाँ कुछ दिक्कत आई इसलिए, लेकिन आप बोल रहे हैं तो रखे लेते हैं। तो इसलिए लगता था कि वो योग्य था, उसको जानबूझ करके छाटा गया था और रख लिए।
बात उनने करी है, ये मऊगंज क्षेत्र, हनुमना क्षेत्र, हमारा 84 क्षेत्र, ये हमारी नज़रों में वैसे भी है, जनपद अध्यक्ष भी बैठे हैं और हम लोगों का नैतिक कर्तव्य है। और पहले भी जब मैं विधायक था तो कहीं न कहीं रास्तों के लिए विशेष रूप से ध्यान रखा गया। उनको मालूम है उनके पीछे क्या रास्ता एक जाता है तिलिया से भदौहा के लिए, वहाँ पर हमने एक पुलिया दिया था, शायद कुछ कारणों से नहीं बन पाई और बनी भी कुछ अधूरी रह गई। तो रास्तों पर निगाह है और उनकी बात सारी सार्थक है और इन सार्थक बातों का ध्यान 1-2 वर्षों में उसका निदान हर हाल में किया जाएगा और ये सब हम लोगों का नैतिक कर्तव्य है।